गुरू को मजबूत करने के उपाएं और गुरू खराब होने के लक्षन के बारे में जाने जैसा कि आपको पता ही होगा कि हिंदु धर्म के अंदर हर दिन किसी ना किसी देवता को समर्पित होते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं गुरू के बारे में जानते ही हैं एक गुरुमार होता है जो की गुरू का दिन होता है यदि गुरू किसी की कुंडली के अंदर काफी कमजोर हो जाता है तो जीवन के अंदर कई तरह की परेशानिया आने लग जाती है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए इसलिए यदि आपका भी गुरू कमजोर है तो उसे मजबूत करने का उपाय करना चाहिए। गुरू को मजबूत करने के उपाय पीले रंग कपड़े पहने। दोस्तों यदि आपको सही सही यह पता चल चुका है कि आपका गुरू खराब है तो आप यह उपाय कर सकते हैं। रंग पूरा पीला होना चाहिए। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। यदि आप दान करना चाहते हैं तो मांगने के लिए जो लोग आते हैं उनको ये दान दे सकते हैं। और यदि मांगने के लिए लोग नहीं आते हैं तो फिर आप किसी मंदिर में भी ये दान कर सकते हैं। आप हर गुरुवार को दान दे सकते हैं इसका फायदा आपको दिखना शूरू हो जाएगा आप इस बात को समझ सकते हैं। तो दान जरूर ही करें। हो सकता है कि आपके पास दान करने के लिए बहुत सारी चीजे नहीं हैं लेकिन आपके पास जो भी दान करने के लिए हैं आप दान जरूर ही करें। यह आपके लिए फायदे मंद होगा। जरूरी नहीं है कि आप एक ही दिन में बहुत सारा दान करें। आप थोड़ी थोड़ी चीजों को दान कर सकते हैं यह आपके लिए काफी फायदे मंध होगा आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। यदि आप दान करने का सामार्थ नहीं रखते हैं तो फिर आपको चाहिए कि आप दूसरे उपाय करें जिससे कि आपको काफी फायदा मिलेगा आप समझ सकते हैं। वैसे भी दान करना एक अच्छी आदत मानी जाती है। इस जीवन के अंदर दान बहुत ही जरूरी है क्योंकि आपके पास ये शरीर सदा ही नहीं रहने वाला है। एक ना ए कि आप किसी भी तरह से अच्छे कर्म सदेव करते रहे। गुरू को मजबूत करने के उपाय पुखराज पहने पुखराज ब्रहस्पती ग्रह का रत्म होता है। इसके बारे में आपको पता ही होगा। यदि आपकी कुंडली के अंदर गुरू कमजोर है तो फिर आपको प पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। लेकिन यदि आप पुखराज पहनने के उपविचार कर रहे हैं तो फिर आपको चाहिए कि आप इसको सही जगह से ही खरीडे। क्योंकि आजकल मार्केट के अंदर इस तरह की नकली चीजे बहुत अधिक बिक रही हैं यदि आप नकली चीजों का सेवन करते हैं तो यह आपके लिए काफी अधिक नुकसान कर सकती हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप समझ सकते हैं। इसलिए यदि आप किसी ज्योतिशी को जानते हैं तो उसके निर्देश के अनुसार ही पुखराज को ध तम माना जाता है। आप इस बात को समझ सकते हैं और यही आपके लिए सबसे अधिक सही होगी। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। वैसे आपको बता दे कि पुखराज को धारन करने के अनेक फायदे भी होते हैं। सबसे पहली बात तो यदि घर के अंदर धनकी क समी है तो आपको पुखराज को धारन करना चाहिए। इसके अलावा यदि विवाह के अंदर देरी हो रही है तो उसके लिए भी आपको पुखराज को धारन करना चाहिए आप इस बात को समझ सकते हैं। इसके अलावा जो लोग धार्मिक विशयों के अंदर रूची रखत उनको पुख्राज धारन करना चाहिए यह उनके लिए काफी फायदेमंद होता है। आपको इसके बारे में अच्छी तरह से पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं। ब्रहसपती के रत्म को ब्रहसपतिवार के दिन और पुशे नक्षत्र में धारन करना शुग रहता है। और आपको बता दे कि पुख्राज को सोने की धातु के अंदर ही पहनना चाहिए। इसमें पहनना काफी शुग होता है। गंगा जलगी, दूद, शहर, शक्कर में स्नान करा कर फिर हल्दी वपीले पुश परपित कर उब्रहमब्रहसपते नमह मंत्र को 108 बार जाप करें और उसके बाद इसको अपनी तरजनी उंडली में धारन करें। बहतर यहीं होगा कि आप किसी जानकार इंसान से संपर्ख करें। जो कि आपको इसके बारे में बताएगा। और आपको धारन भी करवा सकते हैं। क्योंकि जिन्होंने ये सब नहीं किया है पहली बार कर रहे हैं वे इन विधियों को सही तरह से नहीं कर पाएंगे। आप इस बात को समझ सकते हैं। अब यदि हम पुखराज रत्म के फायदे के बारे में बात करें तो इसके कई सारे फायदे होते हैं जैसा कि हमने आपको उपर बताया है बाकी नीचे हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। जैसे कि आपकी शादी काफी समय तक अटकी रही है तो आपको पुखराज को धारन करना चाहिए। जिससे कि आपके लिए काफी फायदे मन चीजे होगी आप पर भी हम एक बार चर्चा कर लेते हैं, सबसे बड़ा फाइदा पुखराज धारण करने का ये है कि इसकी मदद से मानसिक शांती मिलती है, यदि आप मानसिक रूप से अशांत हैं तो फिर आपको पुखराज को धारण करना चाहिए, यह आपके लिए काफी फाइदे मंद हो इसके अलावा पुखराज को धारण करने का एक फाइदा ये है कि इसकी वजह से जातक का आत्मविश्वास बढ़ जाता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, और आप इस बात को समझ सकते हैं, यदि आपका आत्मविश्वास चीजों को लेकर काफी कमजोर हो इसके अलावा पुखराज को धारण करने का फाइदा एक ये भी है कि आपके भागे को उदे करने का काम करता है, यदि आप कोई काम कर रहे है और बार बार वो काम सफल नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब ये है कि आपका भागे काम नहीं कर रहा है, तो आपको चाहिए कि आपका भागे साथ नहीं दे रहा है तो फिर आपको पुखराज को धारन करना चाहिए। इसके अलावा यदि घर के अंदर धन की समस्या है तो उसे भी पुखराज धारन करने से फाइदा होता है। मतलब आपके घर के अंदर धन आने लग जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और घर में धन की कमी दूर होने लग जाती है इसलिए पुखराज को धारन करने से कर्ज मुक्ती होती है यदि आपने किसी से कर्ज ले रखा है और कर्ज उतर नहीं रहा है तो फिर आपको पुखराज को धारन करना चाहिए यह आपक आपकी मदद कर सकता है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि भारत के अंदर विवाह की काफी अधिक समस्याएं हो रही है। इसका कारण यह है कि यहां पर लड़के काफी अधिक हैं। और सब लड़की वाले सिर्फ सरकारी नौकरी करने वाले लड़कों को पसंद करते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। ऐसी स्थिती के अंदर शादी नहीं हो पा रही है। यदि आपके भी विवाह के अंदर देरी हो रही है तो फिर आपको पुख्राज को धारन करना चाहिए। और यहीं आपके लिए सही होगा। इसके अलावा पुखराज को धारन करने का एक फायदा ये भी है कि ये दुरगटना होने से पहले संकेत दे देता है। और इस तरह से आपको एक संकेत मिलता है। यदि आपके अंदर उसे समझने की क्षमता मौझूद है तो आप उस बुरे होने से बच सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आपको हम बता दे कि पुखराज दिमाग के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। यह आपकी बुद्धी का विकास करता है और बुद्धी को बढ़ाने के साथ ही तनाव को कम करने में मदद करता है। आजकल आप देखी रहे हैं कि हर तीसरा इंसान तनाव से ग्रस्ती है। ऐसी स्थिती के अंदर पुखराज का उप्योग करना काफी फायदेमंद हो सकता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप समझ सकते हैं। जब इंसान की बुद्धी का विकास हो जाता है तो उसके बाद इंसान विविक पून कार्य करने लग जाता है। आपको बता दे कि पुखराज के धारन करने से संतान सुख प्राप्त होता है। जिन लोगों को संतान नहीं हो रही है। उनके लिए ये काफी फायदेमंद हो सकता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको संतान नहीं हो रही है तो पुखराज का उप्योग कर सकते हैं। शायद काम बन जाए। इसके अलावा आपको बता दे कि पुखराज कई तरह की शारीरिक समस्याओं को दूर करने का काम करता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। अलावा इस तरह का जातक सत्य के मार्क पर चलने वाला बन जाता है। और इस तरह का जो जातक होता है वो चिंता मुक्त हो जाता है। दुख होने पर भी दुख नहीं होता है। बढ़ों का सम्मान करना सीखे दोस्तों आपको पता ही है कि भारत ये संस्कृती को फिल्मों और नाटकों ने पूरी तरह से नश्ट किया जा चुका है। नंगापन आधुनिक्ता हो चुका है। भारत के अंदर बढ़ते तलाग के मामले इस बात को स्पष्ट कर चुके है। यहाँ पर बहुत कुछ विदेशी सिस्टम आ चुका है। आपको बता दे कि यदि आपका गुरू काफी कमजूर हो चुका है तो फिर आपको चाहिए कि आप बढ़ों का सम्मान करे। बढ़ों का अपमान कभी भी ना करे। वरना आपके लिए काफी नुकसान दाए हो सकत है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसकी वजह से आपके गुरू रूष्ठ हो सकता है। यदि आप गुरू की स्थिती को अपनी कुंडली में मजबूत करना चाहते हैं तो आपको अपने बढ़ों जैसे माता-पिता आदी का सम्मान करना होगा। आप इस बा इसके अंदर सम्मान जैसी कोई बात नहीं होती है। लेकिन माता-पिता का तो कम से कम सम्मान करना ही चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं। यहां पर सम्मान का मतलब यही है कि कि आप उनके सामने ना बाले और उनकी बातों को ना काते यही आपके लिए सही होगा। अपने घर में साफ सफाई करना जरूरी है दोस्तों यदि आपकी कुंडली के अंदर गुरू की स्थिती अच्छी नहीं है तो फिर आपको अपने घर के अंदर साफ सफाई करना बहुत ही जरूरी होता है। माना जाता है कि जिस घर में साफ सफाई सही से नहीं होता है वहा की साफ सफाई समय पर नहीं होती है जिसके चलते काफी प्रेशानी होती है आप इस बात को समझ सकते हैं वैसे भी घर की साफ सफाई का होना बहुत अधिक जरूरी होता है कारण ये है कि घर में गदंगी in की वजय इसे घर में काफी तेजी से बीमारिया फैल जाती है और घर के सदस्य बीमार होने लग जाते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं यही आपके लिए सही होगा क्योंकि जिस घर के अंदर गंदगी होती है उस घर के अंदर मक्खी आती है और यह अपने साथ कई तरह के कीटानू लेकर आती है जो की बीमारिया फैलाने का काम करते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं इसलिए अपने घर के अंदर साफ सफाई करना बहुत ही जरूरी है। आप अपने घर में पोचा भी लगा सकते हैं जिससे की घर के अंदर गूंते छोटे मोटे जानवर आसानी से मर जाएंगे। आप इस बात को समझ सकते हैं। पीपल की पूजा करना चाहिए दोस्तों पीपल की पूजा के बारे में आप जान सकते हैं। आपको पता ही होगा कि सनातन धर्म के अंदर के अंदर पीपल को काफी पवित्र पेड माना जाता है। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। माना जाता है कि इसके अंदर कई देवताओं का वास होता है और यदि कोई इसकी पूजा करता है इसकी पूजा करने से शनिदोष से मुक्त मिलती है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए इसके अलावा पीपल के पेड़ के अंदर माता लक्ष्मी और भगवान विश्मु जी का आवास माना जाता है इसकी पूजा करने से काफी फायदा होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए इसके अलावा पीपल के पेड़ की पूजा करने से आशीरवाद मिलता है और दुर्योदे से पहले पीपल की पूजा करने को अश्युब माना जाता है क्योंकि इस समय लक्ष्मी की बहन लक्ष्मी पीपल के अंदर वास करती है और वो आपके घर में चली आती है। इसलिए रात में पीपल के पेड़ के पास भी नहीं जाना चाहिए। इस तरह से आप पीपल की पूजा कर सकते हैं। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। और आप समझ सकते हैं। वैसे आपको बता दे कि पीपल की पूजा करने का सिर्फ एक फाइदा ये ही नहीं है कि आपको गुरु के बुरे असर से मुक्ती मिलती है। इसके अलावा भी बहुत सारे फाइदे होते हैं पीपल की पूजा करने के तो इसके बारे में भी आईए हम जान लते हैं। शनिवार के दिन पीपल की पूजा करना काफी लाबदायक माना जाता है। दोस्तों यदि किसी को शनी की साड़े साती चल रही है तो उसको शनिवार के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करनी चाहिए। ऐसा करने का फाइदा ये होगा कि शनी की साड़े साती दूर हो और कश्ट कम होगे, इसके लिए पीपल में जल धाले और दीपक जलाए। यदि आप पीपल की पूजा करते हैं तो फिर आपको देवताओं का आशीरवाद मिलता है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा आप समझ सकते हैं कि जब आप पीपल के पिड़की पूजा करते हैं तो आपके सारे पापकर्म समाप्त हो जाते हैं। हाला कि इसका मतलब ये कतरी नहीं है कि आप जान बूज कर पाप करते हैं जाए और उसके बाद पीपल के पिड़की पूजा करें। आपके मन में पश्चाताप होना चाहिए तभी ये काम करता है। क्रिपा बरसाते हैं और यदि आप गुरुवार को व्रत करते हैं तो आपको गुरु की क्रिपा प्राप्त होती है। सबसे पहले आपको गुरुवार के दिन जल्दी उठने के बाद स्नान करना चाहिए। उसके बाद पूजा के लिए केले पेड के नीचे भगवान विश्णू की मूर्ती स्थापित करें और उसके बाद उनकी पूजा करें। एक लोटे में पानी और हल्दी डाल कर पूजा के स्थान पर रखें। इसके अलावा भगवान को गुर और चने का भोग लगाएं गुरुवार व्रत की कथा का पाठ करें। इसके अलावा हल्दी वाला पानी पेड की जड़ों में डाल दें। दोस्तों यदि आप पहली बार गुरुवार का व्रत करने जा रहे हैं तो आपको सही समय का चुनाव करना चाहिए। तभी आपको फाइदा मिलेगा आप इस बात को समझ सकते हैं। पुश्य नक्षत्र के दिन आपको व्रत करने का समय चुनना चाहिए। गुरुवार के दिन यदि आप भगवान व्रत कर रहे हैं तो भूलकर भी केले का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा माना जाता है कि केले के पेड़ में भगवान व्रत करते हैं। इसलिए गुरुवार के दिन केले के पेड़ को जल अर्पित करें और उसके बाद उसकी पूजा करें। गुरुवार के दिन उनद की दाल वचावल के सेवन से परहेच करना चाहिए। इसके अलावा आपको बतादे कि गुरुवार के दिन दाड़ी, बाल, नाखुम नहीं कटवाने चाहिए। इसके साथ ही इस दिन कपड़े धोने वसिर्धोने आधी की भी मनाही होती है। आपको बतादे कि पूजा यदी आप कर रहे हैं तो पीले कपड़े और पीली ही चीजों का भोग देने की कोशिश करें और पीले फूलो को आपको अर्पित करना चाहिए। आपको बता दे कि 16 गुरुवार का व्रत भी होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए भगवान विश्णु की पूजा आराधना करने के बाद गुर्ट, पीला, कपड़ा, चने की दाल और केला भगवान को अर्पित करने के बाद गरीबों में दान देना चाहिए गुरुवार को व्रत करने के फायदे के बारे में बात करें तो इसके कई सारे फायदे होते हैं इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और आप इस बात को समझ सकते हैं तो आईए जानते हैं गुरुवार के व्रत करने के अन्य फायदों के बारे में भी आपको बता दे कि गुरु को बुद्धी का देवता माना जाता है इनका वुरत करने से बुद्धी का विकास होता है निर्णय लेने की क्षमता और ग्यान का विस्तार होता है इस बात को आप समझ सकते हैं इसके अलावा जिन लोगों के विवाह के अंदर विलंभ होता है उनको गुरुवार का वुरत रखने के बाद भगवान विश्नु की पूजा के लिए केले पेड़ को चुनना चाहिए। इससे जल्दी विवाह होने के योग बनते हैं। इसके अलावा भगवान विश्नु की पूजा करने से माता लक्षमी प्रसन होती है और इसकी वजह से आपके घर में धन की कोई कमी नहीं होती है। यदि आपके घर में धन की कमी है तो आपको इसकी पूजा करना चाहिए। आप इस बात को समझ सकते हैं। गुरु के मंत्र का जाप करना चाहिए दोस्तों यदि आपकी कुंडली के अंदर गुरु कमजोर होता है तो इसके लिए आपको रोजाना तीन से सोलह माला गुरु मंत्र की जाप कर सकते हैं यह आपके लिए काफी फायदे मंद होता है इसके बारे में आपको पता होना चाहि यदि आप खुद मंत्र का जाप नहीं कर सकते हैं, तो फिर आप किसी दूसरे से मंत्रों का जाप करवा सकते हैं, इससे भी आपको काफी अधिक फायदा मिलेगा, आप इस बात को अच्छी तरह से समझ सकते हैं, यह मंत्र कुछ इस प्रकार से है, यदि आप इस मंत्र का के बेसन चीनी और घी से बने लड़ू का सेवन करना चाहिए ऐसा करने का फायदा यह होगा कि आपकी कुंडली के अंदर जो गुरू का दोश है वह दूर हो जाएगा यह एक अच्छा उपाय है जिसको आप आसानी से कर सकते वैसे जरूरी नहीं है आप दोनों समय यही करें लेकिन आप एक नियम बांध सकते हैं और उसके बाद इनका सेवन कर सकते हैं आपको इसका फायदा मिलेगा आप इस बात को समझ सकते हैं यही आपके लिए सही होगा